नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का the news में। आपको बता दें कि 6 चरणों के मतदान जो है संपन्न हो चुके हैं। आखिरी चरण का मतदान बाकी है और 4 जून को रिजल्ट भी आ जाएंगे। लेकिन उससे ठीक पहले विपक्ष द्वारा ईवीएम का रोना शुरू हो चुका है ताकि वो ईवीएम पे अपनी हार का ठिकरा फोड़ सके। और हर बढ़ते फेस के साथ अगर आप देखेंगे तो विपक्ष जो है ईवीएम को लेकर और ज्यादा संदिग्ध और ज्यादा संदिग्ध बयान दे रहा है ताकि लोगों के मन में कई तरह के सवाल हो और उसके बाद जब हार हो तो उसका ठिकरा उस पर यानी ईवीएम पर फोड़ा जा सके। कुछ ऐसा ही इस बार एक बार फिर से जो है आपको बता दें कि विपक्ष के एक जाने माने नेता, सुप्रीम कोर्ट के वकील और राज्यसभा के सदस्य Kapil Sibal ने किया है। उन्होंने फिर से ईवीएम से छेड़छाड़ का राग जो है वो अलापा है और कहा है कि मतगणना से पहले इन चीजों का रखे ध्यान। और इसे लेकर बाकायदा उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जहां पर वो ये कहते नजर आए कि किन किन चीजों का ध्यान रखना है ताकि ये समझ आए कि ईवीएम से छेड़छाड़ हुई है कि नहीं, ताकि लोगों को समझ आए कि जीत और हार का जो फैसला है, जो टाइमिंग का फैसला है, वो कितना ज्यादा रिजल्ट पर प्रभाव जो है डाल रहा है। तो ऐसे में देश में इन दिनों लोकसभा चुनाव हो रहे हैं और अब तक 6 चरणों के मतदान कई जो है प्रदेशों में मतदान हो चुके हैं। अभी आगे कई राज्यों में कराए जाने हैं। वोटरों को लामबंद करने के लिए विभिन्न राजनीतिक दलों के नेता अलग अलग राज्यों का दौरा कर रहे हैं और विरोधियों के खिलाफ बयानबाजी का दौर जारी है। इस बीच ईवीएम मशीन पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। ऐसे में राज्यसभा के सांसद Kapil Sibal ने खास चार्ट तैयार किया। उन्होंने कहा कि मतदाता को यह विश्वास दिलाना चाहिए कि उसने जिसे वोट दिया है उसे ही गया है, छेड़छाड़ की कोई संभावना नहीं है। राज्यसभा के सांसद ने कहा कि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ईवीएम से छेड़छाड़ की गई है। हम ये सुनिश्चित करना चाहते हैं कि छेड़छाड़ की कोई संभावना नहीं है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि उनके साथ छेड़छाड़ की गई है और नहीं की गई है। ऐसा तो है नहीं कि किसी मशीन से छेड़छाड़ नहीं की जा सकती, किसी भी मशीन से छेड़छाड़ की जा सकती है, हमें विश्वास है। लेकिन मतदाता को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि उनका वोट उसी उम्मीदवार को गया है जिसे उन्होंने वोट दिया है। वोटों की संख्या और समय में अंतर होगा तो आपको पता चल जाएगा। मैंने यह जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश की और एक चार्ट सभी के लिए बनाया है। मशीनें खोलने से पहले क्या करना है ये बात उन्होंने कही। सिब्बल ने कहा कि आप सभी जानते हैं कि मतदान के नतीजे 4 जून को आएंगे। मैं जनता और राजनीतिक दलों को इस बात से अवगत कराना चाहता हूं कि जब मशीनें यानी ईवीएम खोलेगी तो आपको क्या करना चाहिए। इसके लिए मैंने सभी दलों और सभी मतगणना एजेंटों के लिए एक चार्ट बनाया है। उन्होंने कहा कि इस चार्ट में कंट्रोल यूनिट यानी CU number, ballot unit यानी BU number और VVPAT ID मौजूद होगा। साथ ही पेपर सील होंगे। तीसरा स्तंभ बहुत महत्वपूर्ण है। तीसरे कॉलम में 4 जून 2024 लिखा होगा और मशीन खुलने का समय नीचे लिखा है। इस समय में अगर कोई फर्क होगा तो आपको पता चल जाएगा कि मशीन पहले से ही कहीं खोली हो चुकी है। फिर कंट्रोल यूनिट का सीरियल नंबर भी यहीं लिखित रूप से होगा, आपको उसका भी मिलान करना होगा।
राज्यसभा के सांसद सिब्बल ने कहा कि दो बातों का ध्यान रखें, रिजल्ट बटन को तब तक ना दबाएं जब तक कि उपरोक्त कॉलम में वेरिफिकेशन ना हो जाए, और अगर उस समय और रिजल्ट के समय में अंतर हो तो कुछ गड़बड़ है। मैं चाहूंगा कि सभी राजनीतिक दल और वहां बैठे सभी उम्मीदवार सावधानी से पहले कॉलम की जांच करें और इसे तभी खोलें। तो ऐसे में और क्या कुछ कह रही हैं Kapil Sibal जी भी, जरा आप खुद सुन लीजिए।
तारीख को मतदान के नतीजे निकलेंगे, मशीनें खुलेंगी और आपके द्वारा आज मैं जनता को और राजनीतिक दलों को, एक मिनट रोक लो, उसको बोलो रोको, राजनीतिक दलों को अवगत कराना चाहता हूं कि जब मशीन खुले तो आप लोगों को क्या करना चाहिए। ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। तो मैंने एक चार्ट बनाया आपके लिए, सब दलों के लिए चार्ट बनाया है और जो भी वहाँ काउंटिंग एजेंट बैठे हैं उनके लिए चार्ट बनाया है कि आपको क्या सुरक्षा करनी चाहिए काउंटिंग के वक्त। ठीक है, तो मैं चार्ट ये आपको दे भी दूंगा। अब इस चार्ट में आप देखोगे कि पहले लिखा है CU number. CU number मतलब कंट्रोल यूनिट नंबर, बाईं तरफ ऊपर कंट्रोल यूनिट नंबर। उसके नीचे लिखा है BU unit, BU number, that means ballot unit number. So control unit number होगा यहाँ, बैलेट नंबर यूनिट होगा, ठीक है। और फिर पेपर सील होगी, उसकी पेपर सील होगी, VVPAT ID होगा। सो ये चारों चीज़ें लिखित रूप में होंगी वहाँ, ठीक है। आपको मैच करना है क्योंकि ये कंट्रोल यूनिट नंबर को आपको दिया जाता है। फिर आप आ जाओ काउंटिंग टेबल नंबर 1 में, उदाहरण के तौर पे। तो काउंटिंग टेबल नंबर 1 में आप देखोगे EVM is on ECI, ठीक है, नो प्रॉब्लम। तीसरा कॉलम बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है। तीसरे कॉलम पे लिखा है 4 जून 24, 4 जून 2024, ठीक है। और नीचे लिखा है टाइम। टाइम मतलब कि ये रिजल्ट से पहले ये लिखित रूप में आ जाएगा 4 जून टाइम, कब, मतलब कि कब ये इसका टाइमिंग कब होगा ये पता चल जाएगा आपको, ठीक है। अगर इस टाइम में अंतर हो तो गड़बड़ है, तो आपको देखना है कि इस टाइम में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि जब भी आप काउंटिंग टेबल नंबर 1 में 4 जून का खुलेगी मशीन तो आपको देखना है क्या टाइम है, ठीक है। उसमें कोई अंतर होगा, मतलब टाइम अलग दिखाएगा कि इसका मतलब कहीं और भी खुल चुकी है, ठीक। फिर अगला टेबल और इंपॉर्टेंट है, सीरियल नंबर। वो सीरियल नंबर भी यहाँ लिखित रूप में आ जाएगा ऑफ कंट्रोल यूनिट, तो सीरियल नंबर मैच हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कैंडिडेट आ जाएंगे, टोटल पोल वोट्स आ जाएगी, ठीक है ना। टोटल पोल वोट्स जब आ जाएगी तो ध्यान से इसको देखना, ताकि जब काउंटिंग में वोट ज़्यादा हो तो गड़बड़ी। फिर आ जाओ आप, अब जब ये ऊपर की बातें सब हो जाएं तभी आप रिजल्ट बटन दबाने की अनुमति देना। पहले ईवीएम, पहले 4 जून time, serial number, candidate, battery जो भी है, जब ये ख़त्म हो जाए तब आप उसको बोलना कि आप रिजल्ट बटन दबाइए, ठीक है। जब आप रिजल्ट बटन दबाएंगे तो आपको लिखेगा पोल रिजल्ट, उदाहरण के तौर पे 26 अप्रैल 2024, उस दिन मतदान हुआ होगा, ठीक है ना। तो अगर इसमें भी कोई अंतर है तो भी गड़बड़ी है। और PST का मतलब poll end, poll start timer and poll end timer. तो पोल स्टार्ट कब हुई, पोल एंड कब हुई, ये भी इसमें आ जाएगा। उसके बाद सीरियल नंबर, ये जो सीरियल नंबर पहले सीरियल टेबल के नंबर से मैच करना चाहिए, फिर कैंडिडेट और फिर टोटल वोट्स पोल्ड, उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं। तो देखो, दो चीज़ों पे ध्यान रखो, रिजल्ट बटन नहीं दबाना जब तक वेरिफिकेशन ऊपर कॉलम के हो जाए, और अगर वो टाइमिंग और इस टाइमिंग में अंतर है, पोल रिजल्ट की टाइमिंग में तो गड़बड़ है, उस टाइमिंग में अंतर है तो गड़बड़ है, ठीक है। तो ये सब मैं आपको दे भी दूंगा, टेबल भी दे दूंगा। ये मैं चाहूँगा कि सारे राजनीतिक दल और सारे कैंडिडेट्स जो वहाँ काउंटिंग एजेंट बैठे हैं वो इसको ध्यान से, ध्यानपूर्वक पहला कॉलम चेक करके तभी खुलवाएं। मोबाइल में लॉग होता है कि जब कॉल करते हो टाइमर आ जाता है कि भाई इस टाइम आपने कॉल किया, इस टाइम किसी ने कॉल लिया, इसको कॉल किया, तो हर मशीन में एक लॉग होता है। इसको बोलते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम, सॉफ्टवेयर होता है, उसको बोलते हैं ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर। तो अगर कंप्यूटर का है तो उसको विंडोज़ बोलते हैं, हाँ, बाकी एंड्रॉयड बोलते हैं, iOS बोलते हैं, ठीक है ना। वो इसमें भी वही सॉफ्टवेयर है। तो इसमें अगर छेड़छाड़ कहीं भी हो तो टाइमिंग में डिफरेंस आ जाएगा, निश्चित रूप से डिफरेंस आ जाएगा।
ठीक है ना। अगर किसी ने खोला, उससे पहले खोला हो तो वो भी टाइमर आ जाएगा, वो तो अपने आप आ जाएगा, क्योंकि वो टाइम जब खुलता है वो टाइम तो उसी टाइम रिकॉर्ड होता है ना, और अगर पहले खुला हो तो तुरंत पता चल जाएगा।
तो जैसे कि आपने सुना कि Kapil Sibal जो हैं वो अभी से ही अब इसे लेकर तरह तरह के बातें कहने लगे हैं, तरह तरह की चीज़ें पर रिएक्ट करने लगे हैं और उनका ये भी कहना है कि इस तरीके की स्थिति जो है देखने के लिए मिलेगी। अब इन सब के बीच जो सबसे अहम चीज़ है वो हम आपको बता देते हैं, क्योंकि BJP के नेता अब इस मामले पर प्रतिक्रिया दे रही है।
पोलिंग बूथ लूट लिए जाते थे, बैलेट पेपर लूट लिए जाते थे। बिहार के लोग साक्षी हैं कि कैसे आरजेडी Congress के शासन में चुनावों में मतदान पत्र, बैलेट पेपर लूटे जाते थे। इतना ही नहीं, गरीबों को तो वोट डालने के लिए घर से बाहर भी नहीं निकलने दिया जाता था। मेरे दलित भाई बहन, मेरे पिछड़े भाई बहन, उनको तो डंडे के चोट पे घर के बाहर निकलना मना कर दिया जाता था। अब जब गरीबों को, देश के ईमानदार मतदाता को ईवीएम की ताकत मिली है, तो ये जो चुनाव के दिन लूट चलाते थे, वोट हड़प करने के खेल खेलते थे, इन लोगों से बर्दाश्त नहीं हो रहा था। अभी भी वो परेशान है और इसलिए उनका दिन रात यही काम रहता है, कैसे भी करके ईवीएम हटना चाहिए, ये बटन दबाने वाला खेल बंद होना चाहिए। यही उनका खेल चल रहा है। इंडी गठबंधन के हर नेता ने ईवीएम को लेकर जनता के मन में संदेह पैदा करने का पाप किया है। लेकिन आज देश के लोकतंत्र की ताकत देखिए, बाबा साहब आंबेडकर के संविधान की ताकत देखिए। आज सुप्रीम कोर्ट ने अभी 1-2 घंटे पहले ही मतपेटियों को लूटने का इरादा रखने वालों को ऐसा गहरा झटका दिया है, ऐसा गहरा झटका दिया है कि उनके सारे सपने चूर चूर हो गए हैं।
आज उच्च न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कह दिया है कि बैलेट पेपर वाला पुराना दौर वापस लौट करके नहीं आएगा। आज जब पूरी दुनिया भारत के लोकतंत्र की, भारत की चुनाव प्रक्रिया की, भारत के चुनावों में टेक्नोलॉजी के उपयोग की वाहवाही करती है, तारीफ करती है, तब ये लोग अपने निजी स्वार्थ के लिए बदनीयत से ईवीएम को बदनाम करने पर लगे पड़े थे। इन्होंने लोकतंत्र के साथ लगातार विश्वासघात करने की कोशिश की है।
Kapil Sibal के वीडियो को रिपोस्ट करते हुए लिखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, उसी सुप्रीम कोर्ट से ईवीएम में फुल प्रूफ होने से मल्टीपल जजमेंट है, परंतु मानेंगे नहीं। खैर ईवीएम पर रोने धोने की शुरुआत हो चुकी है। तो ये बालियान द्वारा जो है लिया गया है, उन्होंने इसे लेकर जो है पोस्ट किया है और लोग भी कमेंट में यही कह रही है कि इन्होंने तो 4 जून से पहले ही ईवीएम को लेकर रोना शुरू कर दिया है। रिजल्ट आने से पहले ही अब उन्होंने ईवीएम को लेकर तरह तरह के सवाल जो है खड़े करना शुरू कर दिया है, ताकि जब रिजल्ट आए और यह हार जाए, क्योंकि उन्हें अपने हार का अंदाजा पहले लग चुका है, तो इसका ठिकरा जो है वो ईवीएम पर फोड़ सके। कई सारे कॉमेंट्स जो है लोग कर रही हैं और लिख रही हैं, क्या लिख रही हैं आपको बता दें कि व्यक्ति लिखते हैं कि हार का टिकरा ईवीएम के सर फोड़ेंगे। दूसरा व्यक्ति लिखते हैं पूरी तैयारी इन्होंने कर ली है। इसके बाद फिर जो है एक और व्यक्ति लिखते हैं हार मान चुके हैं ये सब। फिर इनमें से लोग कुछ और कह रहे हैं इसमें रो कहाँ रहे हैं। और इसके बाद जो है घपलेबाजी को लेकर जो बयान दे रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि आपको ज्ञान देने की ज़रूरत नहीं है, आप जो चीज़ें बता रही हैं, जो प्रोसेस बता रही है, वो प्रोसेस का पालन जो है पिछले 20-25 सालों से जो है होता आ रहा है, तो आपने कुछ नया नहीं बताया, बल्कि उल्टा आप लोगों में संदेह पैदा करने का प्रयास कर रही है, जो कि बिल्कुल भी आप सफल नहीं होंगे। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है, किस तरीके से राज्यसभा के सांसद Kapil Sibal ने अब ईवीएम को लेकर बयानबाजी करनी शुरू कर दी है, तरह तरह की बातें कह रही हैं, छेड़छाड़ की संभावना भी जता रही है और लोग जो है कमेंट करके उन्हें अगर आप कहेंगे Kapil Sibal की क्लास भी लगा रहे हैं और कह रहे हैं कि विपक्ष ने हार से पहले ईवीएम का रोना शुरू कर दिया है। तो ऐसे में अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो आप कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।